यह आपका लूप है तोड़ी लिया आया मैं उपर से लूप और अभी हमने जो फइंड किया था वो किया था इसके सेंटर पर लेकिन अब हम एक्सिस आफ लूप पर फाइंड करेंगे तो पहले एक्सिस आफ लूप क्या होती है समझ लिए यह एक रिफिल निकाल ली और यह सेंटर इस सेंटर से पास होने वाली एक लाइन विच इस पर पेंडिकुलर दॉदा प्लेन आफ लू देखे जियां से यह आपका लूप है और इस तरह से हम डायगराम को टोड़ा सा यहां अलग तरी किया जायगा जाएक लूप है और लूप का सेंटर से जो पास्थ हो रही है वाइन बेशिव इसस इस एक्सिस ऑ लूप लूप तो मैं इसे लूप को ऐसे हाथ में पकलकर य इस एकसिस है हमें find करना है दी स्घ्रसे कारनी चाहरा है यह यह पोईंट है और यह लूप का मैं डायमीटर भी ड्रॉब कर रहा हूं यह मेरी जो टूथ्पिक मैं नहीं रखी डायमीटर आप दे लूप का और यह सेंटर से एक्सिस पास हो रही है ठीक है तो तीन-चार लाइने बनेंगी यहां पर तीन-चार लाइन बनेंगी डायमीटर आप ध्यान रखी यह वाला और एक लाइन हमें और ड्रॉड करनी पड़ेगी एक लाइन और करनी पड़ेगी उसे भी हम अभी बात में आपको बता हूं आप देखना ज्यान से इस पूरे डेयाग्राम को मैं ऐसे बनाने हाँ ऐसे ऐसे तो होगा आपका डायमीटर का और यह आपकी लूप एक्सिस पर एक्सिस पर यहां सेंटर से स्मॉल डिस्टेंस पर हमें करना है मेगनिटिक फील्ड और यह जो सरक्ल की यह लूप की जो रेडियस है इस रेडियस को हम लिखेंगे बहुत ध्यान से समझेगा यह भी एक्जाम में कई बार आच चुकी ज्याद्ब तो वह आई यह जो अभी हमने पहले लेकिन यह भी एक्जाम में कई बार आच जो लूप हम ड्रॉख कर रहे हैं कि अ डिस दे लूप करन केरिंग लूप अ जिस पर अगरिम लूप खीक है यह करेंट केरिंग लूप मैंने इसको ड्रॉप किया है और ग्रीन पैंसे ड्रॉप करदूं दिसिश्ट डायमेटर अफ लूप हेर इस सेंटर ओ डायमेटर अबी करेक्ट एक्सिस अफ लूप दिस इस अफ लूप और इस लूप के एक्सिस पर डिस्टेंस स्मॉल आर पर फाइन करना है मैंगनेटिक फील्ड डिस पॉइंट पी अभी मैं पी पॉइंट नहीं लिख रहा हूं क्योंकि वह यह वह था था बहुत जाला इस पॉइंट पी यह ओ लिस इस पॉइंट पी और हम कन्वेंशनली यह कह देंगे कि ओपी इस एकसिस एबी इस वाय एकसिस पन्वेंशनली वैसे एकसिस या वाय एकसिस होना जरूरी नहीं है इसका ब्लूप इसका अब इसमें की डिरेक्शन में कंसिटर कर रहा हूं करेंट की दिरेक्शन थोड़ा सा मुझे लेना पढ़ेगा जरह साइड़िया लेना पढ़ेगा एकसि यहां करेंट की डिरेक्शन में ऐसी ले रहा हूं तो यहां जो पॉइंट ए है मेरा पॉइंट एकंसा देखो पॉइंट एकंसा जहा यह मैंने डिमीटर्च रहौ किया है इस पॉइंट ए यहां ॥ियार टेक्षिन और प्लेंट रखना की डिएक्षिन आउट और और इंट टेशिंट अध़िय। करंट की सब्सक् rec게요 कि डिएक्षिन समझना भूस दरूरी है डिलेक्शन और को एक साथ हाथ में पकड़ लेता हूं फूडशा तो पढ़ता है लेकिन कि यहरा यह मैसे बनाए हुआ है तो मेरे डिटाइग्रामें है वो यहां है वह कहां है कि ऐसे हैं सब्सक्राइब है जो लूट है और अधर लूप लूप इस पेपर के नीचे हैं वास है एक यह डायप मीटर हो गया मेरा यह ने लो यह जो डाइग्राम बन रहा है मारा एक्सिस हमने बना रखी अपने लूप पर हम नहीं आप पर पर हमने यह एक्सिस बनाए वी यह तो आधह लूप कहां है आधह लूप पेपर के नीचे और आधह लूप टेपर के उपर है अभी जो पॉइंट ए यह कौन से वाला पेट आपको समझना है कि पॉइंट पी है पॉइंट पी है ॐंट पी पर हमें करना पी मैं अभी लिखने रहा क्योंकि मुझे अभी पता नहीं कहां लिखो को ठीक प्वाइंट फिल्ड करने के लिए करने के लिए हमने जोईन करना है इसे अप पे से जोइन करना है कहां एपी को जाइन करना है और जाइन करना है हमने बिटको जॉन करना है गरें करेंगे यहां को करेंगे में फील्ट कुरंट कुरंट करेंबि ऐगिन ऑ के एक अरौन मैंने लिए और लिया तो कि इस डिय ऐल का मेगनिटिक फील्ट कितना है किस डिरेक्शन में पहले तो हम यह कितना है मैं थोड़ा है मश्किल पढ़ता है क्योंकि अगर क्लासरूम में तो यह हमें उसे पकड़वा देता और चुछ बताता कर दिस इस देनुप थोड़ा सा उपर करने रही है यह आपका लुक है डिखना थ्यान से बहुत बहुत भाउत सब्सक्राइब है ठीक है और एे पॉंट कहाँ है मेरा लेशिप पॉंट ए और थी पॉंट जाए है अब इस पॉइंट एपर मैंने एक करेंट एलिमेंट बना दिया इस करेंट की डिरेक्शन कैसी है मैं इसे लगा देता हूं करेंट की डारेक्शन यह ऊपर की तरह है ठीक है तो मुझे अपना राइट हैंड पाम रूल लगाने के लिए अंगुठा यह रफना पड़ेगा अंगुठा ऐसे रखना पड़ेगा राइट हैंड पाम रूल लगाने के लिए अब यह मेरा पॉइंट है यह मेरा पॉइंट दिस इस पॉइंट पी एक मैं एक एक मैं यह और लगा लेता हूं रिफिल इस पकड़ पाना बड़ा मुश्किल काम है इस चैलो जी हो गया इतना तो हुआ ठीक है यह आपकी आगे अब देखना ज्यांसे मुझे यहां मैंगनेटिक फिल्ट यह मेरा करन्ट अलिमेंट है और मुझे इस करन्ट एलिमेंट का मैंगनेटिक फील करना यहां इस पॉइं लगाना मैंने करा अपना अंगूठा करन्ट की डिरेक्शन में और मुझे पॉइंट पी यहां है पॉइंट की तो मुझे उंगलिया रखनी पढ़ेंगी इस पॉइंट की तरफ को और यह अंगूठा मुझे रखना पढ़ेगा अपवड बड़ा मुश्किल मेरे लिए यह मैंने निकाल दिया यह मेरा डायमीटर है अब डायमीटर को भी मैं निकाल रहा हूं क्योंकि मुझे मेरी पकड़ में नहीं आ रही हमें इस वाली लाइन से मतलब है मुझे यहां पॉइंट पीपर मैगेटिक फिल चाहिए और यहां इस जगहा पर करंट की डिरेक्शन क मुझे ले रखने है इस पॉइंट की तरफ को बहुत ध्यान से देखना बहुत बहूंत बहुत इतनी सी बटल असमझने की इतना टाइम लगा रहाँ हूं कि इतनी सी बात है अब जुनिया हम आपको के लगत तर इकशन बवोEL से टिरेक्शन यह मैं बिल्कुल अपनी हतेली और देखें आप में से कौन समझ पाता है यह होगी सर अब फिर से बताओ आप सुचित क्या बोल रहे हैं मुझे लगता बिल्कुल ठीक सी कुल मिला के सिर्धी लाइन होगी है तर जो सेंटर से नहीं कर भी होगी है अभी तो आप मुझे केवल मैगनेटिक वाले की क्यों बात कर रहे हो अभी तो मैगनेटिक फिल्ड ड्यू इस पर फाइंड बता दो इसको इसका मैंगनेटिक फिल्ड जो इस डीयल कव कहा होगा मैं इसका मैंगयटिक फिल्ड इत्य लक्न फेल क्रिरिवेंट का मेंगयटिक लुग्यंटटिक जो तस पॉजिट्टीव लाwie कि अच्छलों मैं बताएजिए क्योंकि मुझे आपकी आवाज भी क्लियर नहीं आ रही है इस डारेक्शन में वी से पॉइंट उससे जो रखता है जो भी पॉइंट है और डिस्टैंस पर है तर इस सब्सक्राइब इस पर मैं सीदी लाइन ऐसे ड्रॉकर दो चलो मैं अलग से रफ डाइराम कर रहा हूं यह मेरी एक्सिस है यह मेरा लूप है तो मैं कैसे ड्रॉकर करूं मैंगेटिक फिल्ड की डिरेक्शन यह ड्रॉकर हूं यह करूं यह करूं यह करूं बता दो अच्छा बस इतने वाली यह वाला उपर वाला यह सब इस पर एगरी है यह नहीं आए एक्टेली ना यह नहीं बहुत ध्यानते समझों आप मुझे आपकी आवाज साफ में आ रही क्योंकि नेटवर्क इशू है आपकी अजीप सी बन रही है तो चलो मैं बताएं तो चलो ज्यान से अब जो मैंगनेटिक फिल्ड है पुश की डिरेक्शन इस ओपी लाइन के पर्पेंडिकुलर है दिस इज दे मैंगेटिक के दी बी बहुत ध्यान से दम जो यह मैंगेटिक फिल्ड पर्पेंडिकुलर है और पी के पर्पेंडिकुलर जहांते देख बीचे को यह मेरी हतेली ऐख यह और मैंने ऐसे लगाया तो पुश कहां रहे पुष यह रहा पुष कहां है इस ओपी ओपी के परपेंडिकुलर है ओपी से राइट एंगल बना हुआ है और मैं इसको डियल ने सॉरी डीवी लिखूंगा इसको यह मैगनेटिक फिल्ड की डिरेक्शन है और सिमिलर्ली जो मैगनेटिक फिल्ड इस नीचे बी पॉइंट के राउंड लिया इसका मैगनेटिक फिल्ड क्या होगा इसका मैगनेटिक फिल्ड होगा बीपी के परपेंडिकुलर और एग्जेक्ली उतना ही होगा और बहुत सारी किताबों में यह डाइगराम गलत बना हुआ है इसलिए जो डाइगराम में ड्रॉ कर रहा हूं इसे आप गलत बना हुआ ढemouch घाल को मैने देरिक्शनेक कि अलग अलगत लगए के दूसरे के लाइन पर भी नहीं और एक दुसरे दो करेंगे तो कैसे और डीवी कर लेता हूं डीवी और डीवीडेस कर देता हूं मैं डीएल डेश कर देता हूं जबकि क्युमेड़ी मैगनीचुड में दोनों इक्वल हैं χम ने इन्हे हमने इन्हें रिजॉल्व करना पड़ेगा कि ठीक है कंद रिजॉल्व करना पड़ेगा इन्टू तो कंपोनेंट्स और जब आप यह रिजॉल करके बनाएंगे तो एक बहुत ही प्यारा ओरिजिनल कंपनी वाला रेक्टेंगल बनना चाहिए जाधातर बुक्स में यह रेक्टेंगल नहीं बना हुआ एक बहुत बढ़ी आहां लगी मुझसे भी ओरिजिनल कंपनी वाला रेक्टेंगल नहीं बना थोड़ा सा मेरे यह साइट छोटी रहेगी यह साइट मेरी बढ़ी कोई बात मिंद्वा आपको आपको बनाना और है पर्फेक्ट एक्डम रेक्टेंगल प्यार असा पर मेंडिकुलर टू यहां गया डबल डबल और अलोंग ड़ा वाला कि अब यह कितने कितने कंपोनेंट होंगे कितने कंपोनेंट होंगे तो बहुत ध्यान के समझिएगा इस एंगल को मैं लिख रहा हूं अलफा सिमिट्रिकलिए ये वाल एंगल भी आपका क्या होगा एलफा होगा बहुत ध्यांसे समझेगा आपकी यहसे बनाई है यह एक्स एक्स और यह कि बीचका अलफा हुसम्समें से एक वो सौरी 90 डिगरी एक अलफा निकाल दिया तो यह वाला कितना एंगल बचा बताओ यह वाला कितना एंगल बचा जहां मेरा पैंड चल रहा कोई एक जवाब दीजे पठाक से यह एंगल कितना बचा सब्सक्राइब यहां मुझे लिखना सब्सक्राइब फिर से मैं आपको बना के दिखा देखो यह मेरा एपी है और यह डीवी परपेंडिकुलर दूसरे के समझाई तो अब ध्याने यह पूरा का पूरा इंगल नैइटी है उसमें से ऐें किस अँप गया कि बी शाइन अल्फा और इस का निटना बन जाएगा बीडेश ताइन अल्फा और यह वाले और तोड़ा समय को मैं लेता हूं ताकि मैं लिखने में आसानी रहूं यह बनेगा थी आपका डी बी-कॉस और याद कीजिए कि जिस जिस कंपोनेंट के साथ एंगिल बना होता है वह वाला कंपोनेंट कॉस कंपोनेंट डी भी कॉस अल्फा लोगिक यह आपके आगए सारे के सारे एंगिल ठीक है अब बहुत जल्दी से समझ लीजिए बहुत जल्दी से समझ लीजिए क्योंकि टाइम हो रहा है खतम 30 मिनिट्स हो चुके हैं द्यान से देखें बीबी कितना है यहां पर डीबी कितना है मैं इस यह डिस्टेंस है हमारी और मैं इस डिस्टेंस को लिख रहा हूं सब्सक्राइब करना है तो अब ध्यान से देखना डी एल ने जो मेंगनेटिक फिल्ड इंड्यूस किया पॉइंट भी पर कि मैंगनेटिक फिल्ड ट्यूटू करेंट एलिमेंट डील कि अराउंड ए डी बी इस इक्वेस्ट टू म्यू नॉट अपन फॉर पाई यू नॉट अपन फॉर पाई कितना बनेगा आई डी एल अपन एक्स स्क्वेर साइन अच्छा कौन मुझे बता सकता है साइन ठीटा की वेल्यू क्या रखो मैं चलो ठीटा ही रख देता हूं फिलाल तो ठीटा रख देता हूं और इसकी डिरेक्शन कहां है मैं सब्सक्राइब करन फॉर अंध्याल और ग्फॉम्टों न वर्म गौरण यह क्या हो जाएगा क्लिक से कूकि डिरेक्टन में तो मैं इसको लेक्टर इक्यू कैन ठीटा टांगेईंगिर सaters बते चली से अशनी में गयास्गण अन्गल। हाँ यह थीटा थीटा हमारा इस डियाग्राम में नहीं है इस डिखाई नहीं दे रहा हुआ है चलुक्ष मैं बताया तो आपको थीटा है 90 दिगरी नहीं दिगरी थीटा क्योंकि देखें दियान से करन्ट एलिमेंट पर रॉनिंग आउट आउड टाइम अगई और यह मेरा यह ठीक है तो दो द्यान से यह यह वाला एंगल है कौन सा वाल एंगल यह वाला एंगल है इस एंगल इस राइट एंगल सब्सक्राइब सकते हैं तो हम सिंपली दोते यह राइट एंगल है समेठ यहें करंट वह ने मैंने यहां और यह यह मनने यह यह रहा एंगल के वाला राइट एंगिल है यहां आप सब्सक्राइब है तो हेर थीटा इक्वेल्स नाइन्ट डिग्री हम लिए स्पैसिफाइब कर दें इसको नॉट ड्रॉण इसे हमने ड्रॉण नहीं करा तो अब सीधे सीधे बात आपकी क्या आगई क्या आगई ड्यटी बैक्तर एक्वेल्स मूँँ नॉट बैट प्याइड पित्यू के घुकल्क कि करिके सिमिलरली से प्याएड होती के इसे का कि ऊपीड्याइड । मूअट फोर पाइड्याड श्क्यbies बाइड थेट्यू कि इसकी डिर्यक्षन तो मैं लिख देता हूं इसको क्या पी एस कैप ओके हां लिमिट टेंस टू लिमिट टेंस टू तो इसका मतलब नुमेरिकली डीवी और डीवी डैश दोनों आपके आपस में कैसे हैं इक्वेल है नुमेरिकली डोनों इनका मैगनिटूर दोनों का सेम है तो अब अब ध्यान से देखिए ध्यान से अब हम क्या लिखेंगे हम लिखेंगे डीवी डीवी डैश वेन रिजॉल्ड अलॉंग रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स डीवी कॉस थीटा डीवी कॉस अलफा व्था डीवी डीवी कॉसल्फा यह क्या है ऐख निटकुलर तुद धा एक्सिस अफ-फ्डीज दा कंपोनेंट्स अलोंग एक्सिस पर्पेंदिकुलर टू एक्सिस अफ-फ दें थो और बोथ थक्पोनेंट्स अटक्वेल ड्पोजिट से रिक्वेल अपोजिट एंश बै रेक्तंग आल्ग गुद और गुद गुद धर गुद आलों पर पंदिकूलर टू अ थब्योग वींगे और गुद और आपूजिक वींगे गुद एड़। अपुद अपोजी balance each other ठेक है and components along axis of loop being in the same direction get एडिड़ वाले जो पैक्सिस परपेंडिक्लर टू एक्सिस ऑफ लूप है यह दोनों इक्वल है अपोजीट है बैलेंस हो गए लेकिन जो इन डिरेक्शन जो अलॉंग डिवी साइन अलफा डिवी डैसाइन अलफा दोनों एड हो गए तो अब जहां से देखना यह अभी हमन ऐसे ले लूँ तो उसके लिए भी यह कंडिशन मनेगी अगर मैं एक डायमेटर ऐसे ले लूँ तो उसके लिए भी यह कंडिशन मनेगी कोई से भी डायमेटर ले लिए तो हम क्या लिखेंगे हम हम लिखेंगे बस इतनी समझने की बात है बागी तो इसकी मैथमेटिक सिंपल है एक फॉर एनी तू डायमेट्रिकली अपोजिट पॉइंट्स ठीक है कंपोनेंट्स अलॉंग ओपी गैट एडिड अप सारे कंपोनेंट्स जो डीबी अलॉंग एक्सिस अप लूप है इस अब हो जाएंगे तो अब सिंपल सी बात है बिल्कुल नेट मैगनेटिक फिल एट भी ठीक है साइन अल्फा कहां से कहां तक जीरो से टू पाई आर्ट कर दीजिए लेकिन अगर आप यहां से इक्वल लेतें इन दोनों को जोड़ते हैं तो फिर आपको लेना पड़ेगा आधा सरक्मफ्रेंट्स अधा सरक्रेंट्स लेना पड़ेगा पूरे के पूरे सरक्ल पर कहीं भी ले लिए उन सब के यह कंपोनेट होते चले जाएंगे तो अब हम लिख देते हैं इनकी वैल्यू तो इंटिग्रेशन प्रॉम जीरो टू टू पाई आर और डीवी की वैल्यू कितनी है है मिउनाट अपॉन फॉर पाई मिउनाट अपॉन फॉर पाई आई डीएल बाइए एक्स स्क्वाइर ठीक है अभी मैं सिर्फ चलो वह भी ले लेते हैं और यह आया आपका साइन अलफा और अलॉंग ओपी कैप हो गया सीधा क्योंकि यह वाले दोनों किसके अलॉंग पढ़ रहे हैं वह से पी के तरफ पूर रहे तो पी कैप मैंने बना दिया डायर्ट हैंट टू हैंड डायरेक्शन भी लेके चलने यथ जो भी कॉंस्टेंट है बाहर निकाल लिया हमने म्यूी नाट अपॉन फॉर पाई है एक स्क्वाए यह ना और और लएट कोंस्टेंट वनेघा और इंटीटेशन जीरो से टूप आयार कि इसका रह गया डेल कर रहे गिया अलॉंग के टैप ओके इंपल बीएक्तर इक्वल्स मुनौट अपन फॉर पाई आई बाई एकसवयर इंटु एकसपटर इन्टो साइन अल्फा साइनलफा मैं यहां से लिखूंगा साइनलफा कितना बनेगा साइनलफा बनेगा अपोजित साइड अपन और एक्स को फिर सब्सक्राइब कर देंगे किसकी टॉट में इस मॉल आर और केपिटल आर की टॉट कर देंगे तो यह बना आपका इतना बना कैपिटल आर बाई एक्स और इंटिग्रेशन डियल सारा करके बन जाएगा टूपाइब कैपिटल आर अलॉंग ओपी सिंप्ल मैथमेटिक से मैं बहुत ज्यादा बोलूंगा नहीं इस बारे में आप सब कर सकते हैं पाई बाई पाई आर इसक्वाइर अपन एक्सक्यूब और चलो मैं टूपाई लिख देता हूं काटपीट करने से को फाइदा नहीं ओपी कैप ओपी कैप ओके अब यह एक्सक्यूब को मैं सब्टिट्टव कर रहा हूं एक्स कितना है देखना द्यान से इस्क्वाइर रूट अप आर स्क्वाइर प्लस इस्क्वाइर प्लस पावर इंटू पाई अलांग ऑडी केप पोपी और गदया अप मैने इसको नाम आप अब सिंपल सी बात है बीजी कर्द टू मुओन और टू का इसे तो इसे कैंसेल कर दो मुओन अपन टू रहे गया आई आर स्क्वैर आ यार अइसक्वैर अपन टू क्योंकि पाइट कैंसेल होगे मैंने टू कैंसेल कर दिया on the axis of the loop